हेलो फ्रेंड्स, एक जगह से दूसरी जगह पर जाने के लिए ट्रेन का यूज़ किया जाता है। आप लोगों को मैं आज के दिन इस वीडियो में बताऊंगा कि आप लोग जो ट्रेन से जा रहे हैं या कोई भी आप लोगों का रिश्तेदार आ रहा है या जा रहा है तो आप लोग कैसे पता करेंगे कि वो ट्रेन इस समय कहाँ पर है। live मैं आप लोगों को चेक करके बताऊंगा और कैसे चेक किया जाता है, पूरा प्रोसेस स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा। सिर्फ यही नहीं, ये भी बताऊंगा कि आप लोग उस ट्रेन का नंबर या ट्रेन का नाम या डेस्टिनेशन डाल करके भी आप लोग पता कर सकते हैं कि वो ट्रेन कहाँ पर है। iLearn Tech YouTube channel पर जो लोग पहली बार आए हैं, पहली बार वीडियो देख रहे हैं, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना और इस वीडियो को एक लाइक जरूर करना और इस वीडियो को शेयर करना ना भूलें ताकि और भी लोगों की मदद हो जो लोग भी ट्रैवल कर रहे हैं ट्रेन के साथ में।
तो दोस्तों ये रहा एन टी ई एस एप्लीकेशन, जो कि एक गवर्नमेंट का ऐप है। इसमें आप लोगों को कुछ इस तरह से दिखाई देता है और इस एप्लीकेशन का 10 मिलियन से ज़्यादा डाउनलोड हो चुका है और ये लगभग 10 एम बी का एप्लीकेशन है। जब आप लोग इसको डाउनलोड करेंगे तो आप लोगों को कुछ इस तरह से दिखाई देगा। मैं आप लोगों को पूरा live इस वीडियो में स्टेप बाय स्टेप सब कुछ बताऊँगा। पहले बस आप लोगों को डेमो दिखा रहा हूँ। इसमें आप लोग अपना लाइव ट्रेन का स्टेटस देख सकते हैं कि पूरे इंडिया में आप लोगों की ट्रेन जहाँ से भी आप लोग पकड़ेंगे, कहाँ से वो ट्रेन आएगी और कहाँ पर जाएगी, पूरा स्टेशन के थ्रू आप लोगों को इजीली मालूम पड़ता रहेगा कौन से राज्य से होते हुए आएगी, वो सब कुछ इजीली देख पाएंगे। साथ में आप लोगों को मैं आप लोगों को आगे बताता हूँ। सबसे पहले तो इंस्टॉल के बटन पर क्लिक करेंगे और इस ऐप को इंस्टॉल करेंगे। तो मैं इंस्टॉल कर लेता हूँ, फिर आगे बताता हूँ ओपन करने के बटन पर क्लिक करके। तो दोस्तों ये ऐप इंस्टॉल हो जाने के बाद ओपन के बटन पे क्लिक करेंगे और ये जो ऐप है ओपन होएगा तो कुछ इस तरह से दिखाई देगा। ये ऑफिशियल गवर्नमेंट ऐप है। यहाँ पर आप लोगों को कुछ इंपॉर्टेंट मैसेज दिया जा रहा है कोरोना के टाइम पे, तो इसको एक बार आप लोग सी डिटेल्स के बटन पे क्लिक करके एक बार ज़रूर पढ़ना। आप लोगों को अपना स्टेटस यानी कि लाइव ट्रेन स्टेटस चेक करने के लिए आप लोगों को यहाँ पे स्पोर्ट योर ट्रेन के बटन पर क्लिक करना है। यहाँ पर आप लोग जैसे क्लिक करेंगे आप लोगों को कुछ इस तरह से दिखाई देगा। आप लोग जो भी ट्रेन में जाने वाले हैं या आप लोगों का कोई भी रिश्तेदार गाड़ी में है, बैठा है, आ रहा है, आप लोग देखना चाहते हैं कि वो अभी कहाँ पर है, कौन से स्टेशन पे, तो आप लोगों को उस ट्रेन का नाम डालना है या ट्रेन नंबर, जो भी टिकट होता है उस टिकट पर ट्रेन नंबर और ट्रेन नेम दोनों होता है। तो यहाँ पर जैसे कि मैं यहाँ पे ट्रेन नंबर डालता हूँ तो देखिए मैं ट्रेन नंबर जैसे ही डालूंगा गाड़ी का नाम भी आ जाएगा। तो देखिए मैं गाड़ी का नाम भी ऑटोमेटिक आएगा। तो देखिए गाड़ी का नाम भी यहाँ पर ऑटोमेटिक आ चुका है और कहाँ से ये गाड़ी स्टार्ट होता है वो स्टेशन भी आ गया है। या आप लोग यहाँ पे एक चीज़ और देखेंगे, यहाँ पे जिस भी डेट को आप लोग टिकट चेक करेंगे यानी कि जिस भी डेट को आप लोग ट्रेन पकड़ने वाले हैं उस डेट को सिलेक्ट करना होगा। जैसे कि 2 से 3 दिन, एक दो दिन पीछे आगे पीछे आप लोगों को यहाँ पे दिखाई देगा। यानी कि एक हफ़्ता पहले का चेक करेंगे तो कुछ भी नहीं दिखाई देगा। यानी कि एक हफ़्ता बाद, अभी समझ लीजिए एक हफ़्ता बाद अभी ट्रेन पकड़ना है और आप लोग एक हफ़्ता पहले ट्रेन टिकट यहाँ पे चेक करेंगे यानी कि स्टेटस चेक करेंगे तो नहीं मालूम पड़ेगा। तो यहाँ पर 3 दिन का आप लोग देख सकते हैं। जैसे कि मेरा जो टिकट है वो 31 मार्च का है, तो यहाँ पे डेट डालेंगे, शो स्टेटस के बटन पे क्लिक करेंगे यानी कि 3 दिन के अंडर का।
उसके बाद आप लोगों को कुछ इस तरह से दिखाई देता है। यहाँ पर आप लोग देखिए, जो भी आप लोगों ने स्टेटस train status में आप लोगों ने डाला था, जैसे कि आप लोगों ने अपने गाड़ी नंबर तो नाम भी आ गया था और कहाँ से कहाँ तक वो गाड़ी चलेगी वो यहाँ पर मालूम पड़ जाता है। और ये ट्रेन का डेट क्या था वो यहाँ पे है और यहाँ पर अराइवल स्टेशन कौन सा है वो यहाँ पर मालूम पड़ेगा। यहाँ पे कुछ बता रहा है कि यहाँ पर कब तक पहुँचेगा और यहाँ पर देखिए अभी कौन सा स्टेशन आने वाला है वो यहाँ पर मालूम पड़ेगा। इसके बाद नेक्स्ट स्टॉप कौन सा होगा वो यहाँ पे मालूम पड़ेगा। तो यहाँ पे जैसे कि जो आने वाला स्टेशन है वो है अमदारा और जो स्टेशन अभी इसके बाद का जो नेक्स्ट स्टेशन आएगा वो है कटनी। तो यहाँ पे कुछ इस तरह से ये दिखाई देता है। अब यहाँ पे अगर आप लोग डिटेल में चेक करना चाहते हैं तो शो फुल रनिंग स्टेटस पे क्लिक करेंगे, शो फुल रनिंग पर, फिर आप लोगों को कुछ इस तरह से दिखाई देगा। अब यहाँ पे आप लोगों को ईजिली मालूम पड़ेगा कि जो ट्रेन चल रही है वो कहाँ पर है। तो यहाँ पे देखिए, मैं आप लोगों को पहले एक चीज़ बता देना चाहता हूँ। जैसे कि हमारा जो ट्रेन है वो यहाँ से स्टार्ट हुआ, लेकिन वो जैसे जैसे आगे बढ़ेगा वैसे वैसे अभी हमारा जो ट्रेन है वो यहाँ पर है। ये एक स्टेशन है जिसका नाम है भड़नपुर। तो भड़नपुर में अभी ये स्टेशन पे ये गाड़ी आ, रुकी हुई है शायद, और फिर यहाँ पर अमदारा स्टेशन आने वाला है। उसके बाद ये कटनी, जो कि मैंने आप लोगों को थोड़ी देर पहले बताया कि नेक्स्ट जंक्शन जो होगा वो कटनी होगा। तो ये जितने भी दिख रहे हैं वो सब जंक्शन होते हैं, मेन मेन जंक्शन। कितनी देर में पहुंचेगी वो यहाँ पर आप लोगों को टाइम मालूम पड़ जाएगा, कितना लेट है वो भी यहाँ पर आप लोगों को ईजिली मालूम पड़ जाता है। उसके बाद यहाँ पे सबसे नीचे जाएंगे तो आप लोगों को नीचे जाएंगे तो मालूम पड़ेगा कि लास्ट स्टेशन पर कब तक पहुँचा देगा, किस डेट पे, ठीक है, यानी कि कितना टाइम लगेगा पहुँचाने को, वो सब कुछ आप लोग इजीली यहाँ पर चेक कर पाएंगे। और लाइव ट्रेन जो है वो आप लोगों का इस समय आप लोगों का ट्रेन जो है वो यहाँ पर इजीली मालूम पड़ जाएगा कि आज के डेट में ये ट्रेन यहाँ पर इस समय रुकी हुई है और आने वाले स्टेशन ये है, उसके नेक्स्ट स्टॉप ये है, फिर ये होगा। इस तरह से आप लोग live status चेक कर सकते हैं। अब मैं आप लोगों को एक खास और मज़ेदार चीज़ बताता हूँ। यहाँ पे बैक करेंगे और जो आप लोगों ने यहाँ पर जो आप लोगों का नंबर और आप लोगों का ट्रेन का नाम जो दिख रहा है उसके सामने यहाँ पे एक छोटा सा मैप का ऑप्शन दिया गया है, यानी कि ये एक डेस्टिनेशन का है। तो यहाँ पे आप लोगों को एक क्लिक करना है। उससे पहले आप लोगों को अपना जियो लोकेशन या जीपीएस या लोकेशन आप लोगों को ऑन कर लेना है। तो इस पर हम लोग क्लिक करेंगे तो यहाँ पे जैसे हम लोग क्लिक करेंगे कुछ इस तरह से दिखाई देगा। अब यहाँ पे देखिए आप लोगों का जो भी स्टेशन है वो सब कुछ यहाँ पे इजीली मालूम पड़ेगा और दिखाई देगा, अच्छे से ध्यान से देख सकते हैं। यहाँ पे आप लोगों को मैं एक चीज़ दिखाता हूँ। सबसे ऊपर ही आप लोगों को एक ऑप्शन देखने को मिलता है। यहाँ पे ग्रीन कलर में, हरे कलर में एक उसमें छोटा सा ट्रेन दिखाई देता है लोकेशन के अंदर। इस पर क्लिक करेंगे तो आप लोगों को कुछ इस तरह से पेज लोड होगा और दिखाई देगा। आप लोगों को अपना जियो लोकेशन जीपीएस ऑन रखना है, लोकेशन ऑन रखना है।
अब हमारी जो ट्रेन है, जो सोर्स एरिया है वो यहाँ पे है उत्तर प्रदेश में, और जो डेस्टिनेशन है वो है यहाँ पे पुणे में। तो यहाँ पे जो हमारी ट्रेन है वो अभी यहाँ पे चल रही है और जो कि यहाँ से होते हुए यहाँ से ऐसे यहाँ पे आएगी पुणे में। तो यहाँ पे जैसे कि आप लोग इसको जूम करके भी इस तरह से देख सकते हैं कौन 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 सा स्टेशन आएगा बीच में, वो आप सब लोग इजीली चेक कर पाएंगे। जैसा कि अभी हम लोग ने थोड़ी देर पहले चेक किया था तो वो सतना के पास में है और कटनी पहुंचने वाला है, जैसे कि आप लोगों ने थोड़ी देर पहले देखा। तो इस तरह से ये आप लोग live status चेक कर सकते हैं और यहाँ पर आप लोग इंडिया मैप में भी इजीली चेक कर पाएंगे कि आप लोगों का जो ट्रेन का रूट है वो क्या है। तो इस तरह से आप लोगों को मालूम पड़ेगा कि आप लोगों की ट्रेन जो है वो कैसे घूम करके आपके पास पहुँचती है, जो कि अभी ये पुणे में यहाँ पर आएगी आपके डेस्टिनेशन प्लेस पर। तो इस तरह से आप लोग किसी भी गाड़ी का आप लोग अपने ट्रेन का स्टेटस लोकेशन चेक कर पाएंगे, live train status अपने मोबाइल से। और आप लोगों को ये भी मैं बता दूं कि मैं नेक्स्ट वीडियो में बताया हूं कि आप लोग कैसे अपना पीएनआर स्टेटस चेक करेंगे, जिससे आप लोगों को मालूम पड़ेगा कि जो आप लोगों ने टिकट निकाला है वो कंफर्म हुआ है या नहीं हुआ है, या वो कैंसिल हो चुका है, या वेटिंग लिस्ट में है, या जनरल वेटिंग लिस्ट में है। कैसे आप लोगों को मालूम पड़ेगा उस वीडियो में मैंने बताया है। तो उस वीडियो का लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप लोग ज़रूर देखना और अच्छे से समझना कि आप लोग कैसे आप लोग अपना ट्रेन का स्टेटस चेक कर सकते हैं, पीएनआर स्टेटस।
दोस्तों अगर आप लोगों ने इस वीडियो को एंड तक देखा है तो समझ में आ गया होगा कि आप लोग ट्रेन का live status कैसे चेक कर सकते हैं। पिछले वाले वीडियो में मैंने बताया था आप लोगों को कि आप लोग ट्रेन का पीएनआर स्टेटस कैसे चेक कर सकते हैं कि जो आप लोगों का टिकट है वो कंफर्म हुआ है या नहीं है, या वेटिंग लिस्ट में है, जनरल वेटिंग लिस्ट में है, या कैंसिल हो चुका है, सब कुछ मैंने उस वीडियो में बताया है। तो उस वीडियो का लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप लोग उस वीडियो को जरूर देखेगा। और इस वीडियो का एंड तक देखने के लिए धन्यवाद। इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं एक नई वीडियो में नई सोच के साथ में। तब तक के लिए bye bye, take care. Please channel पर सब्सक्राइब और इस वीडियो को एक लाइक जरूर करना।